इसके बाद प्रभु ने अन्य बहत्तर शिश्य नियुक्त किये और जिस जिस नगर और गाउं में वे स्वेम जाने वाले थे वहां दो-दो करके उन्हें अपने आगे भेजा। उन्होंने उनसे कहा फसल तो बहुत है परन्तु मजदूर थोड़े हैं इसलिए फसल के स्वामी से विनती करो कि वहां अपनी फसल काटने के लिए मजदूरों को भेजे। जाओ, मैं तुम्हें भेडियों के बीच भेडों की तरह भेजता हूँ। तुम न थैली, न जोली, और न जूते ले जाओ, और रास्ते में किसी को नमस्कार मत करो। जिस घर में प्रवेश करते हो, सबसे पहले ये कहो, इस घर को शान्ती। यदि वहां कोई शान्ती के योग्य होगा, तो उस पर तुम्हारी शान्ती ठहरेगी, नहीं तो वह तुम्हारे पास लौट आएगी। उसी घर में ठहरे रहो, और उनके पास जो हो, वही खाओ पियो। क्योंकि मजदूर को मजदूरी का अधिकार है, घर पर घर बदलते ना रहो। जिस नगर में प्रवेश करते हो, और लोग तुम्हारा स्वागत करते हैं, तो जो कुछ तुम्हें परोसा जाए, वही खालो, वहां के रोग्यों को चंगा करो, और उनसे कहो, ईश्वर का राज तुम्हारे निकट आ गया है। परन्तु यदि किसी नगर में प्रवेश करते हो, और लोग तुम्हारा स्वागत नहीं करते, तो वहां के बाजारों में जाकर कहो, अपने पैरों में लगी तुम्हारे नगर की धूल तक हम तुम्हारे सामने जाड़ देते हैं। तब भी यह जान लो कि ईश्वर का राज आ गया है। मैं तुमसे ये कहता हूँ, न्याय के दिन उस नगर की दशा क्या पेक्षा, सोदोम की दशा कहीं अधिक सहनिय होगी।